Welcome to next exam. आज है 17 December 2021 और 17 December 2021 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में 50वां विजय दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 16 दिसंबर को 50वां विजय दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब ये 50वां विजय दिवस क्यों मनाया गया? क्योंकि 16 दिसंबर 1971 को भारतीय सशस्त्र बल ने पाकिस्तान पर विजय हासिल की थी, यानी कि पाकिस्तान ने सरेंडर कर दिया था। इसीलिए हर साल 16 दिसंबर को यह विजय दिवस मनाया जाता है और इस बार 2021 में यह 50वां विजय दिवस मनाया गया है। अब विजय दिवस पाकिस्तान पर विजय के लिए मनाया जाता है। तो यह है मैप पाकिस्तान। पाकिस्तान की कैपिटल क्या है? इस्लामाबाद। पाकिस्तान की करेंसी क्या है? पाकिस्तानी रुपया। पाकिस्तान के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? आरिफ अल्वी। और पाकिस्तान के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? क्रिकेटर इमरान खान। अच्छा, इंडिया और पाकिस्तान को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? तो इंडिया और पाकिस्तान को डिवाइड करने वाली लाइन को कहते हैं रेड क्लिफ लाइन। ऐसे ही इंडिया और चाइना को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? McMahon line. पाकिस्तान और अफगानिस्तान को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? Durand line. नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? फोर्टी नाइन्थ पैरेलल। ऐसे ही नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया को डिवाइड करने वाली लाइन को क्या कहते हैं? थर्टी एट्थ पैरेलल। तो ये दुनिया की कुछ इंपॉर्टेंट डिवाइडिंग लाइन है, इनको आपको याद रखना है। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूं, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अपनी नई पुस्तक प्राइड प्रेजुडिस एंड पंडितरी का विमोचन किया है? तो डॉक्टर शशि थरूर ने अपनी नई पुस्तक प्राइड प्रेजुडिस एंड पंडितरी का विमोचन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। डॉक्टर शशि थरूर ये पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं और इन्होंने अपनी ये तेईसवीं बुक लॉन्च की है। इस बुक का विमोचन तेलंगाना के हैदराबाद में खुद डॉक्टर शशि थरूर ने किया है।
अब डॉक्टर शशि थरूर, तो इनको 2019 में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिल चुका है, यह भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य का अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य इको सेंसिटिव जोन घोषित हुआ है? तो अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य ये उत्तराखंड में है और अभी इसे इको सेंसिटिव जोन घोषित कर दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये कस्तूरी मृग के लिए फेमस है, यहाँ पे कस्तूरी मृग पाए जाते हैं, इसीलिए इसका एक दूसरा नाम भी है। इसका दूसरा नाम है मस्क डियर पार्क, इस नाम से इसे ज्यादा जाना जाता है। मस्क डियर पार्क के नाम से अस्कोट वन्यजीव अभ्यारण्य को ही जाना जाता है। अब ये उत्तराखंड में है तो ये है मैप में उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून। अच्छा, एक कैपिटल है देहरादून और एक समर कैपिटल और है गैरसैंण। उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर हैं पुष्कर सिंह धामी और उत्तराखंड के गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। अभी पहला वन चिकित्सा केंद्र उत्तराखंड में खोला गया। भारत के पहले जैव विविधता उद्यान भारत वाटिका का उद्घाटन भी उत्तराखंड में हुआ। भारत का पहला लाइकेन पार्क भी उत्तराखंड में खोला गया और यह सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कुमाऊं चूर ऑयल, ये उत्तराखंड में पाया जाता है और इसको अभी जीआई टैग मिला है। अच्छा, कल मैंने आपको बताया था कि बिहार के मिथिला मखाना को भी जीआई टैग मिला है, पहले उसे बिहार मखाना के नाम से जाना जाता था। और ये क्या है? कुमाऊं चूर ऑयल, ये उत्तराखंड में पाया जाता है, इसको भी जीआई टैग मिला है। और उत्तर भारत का सबसे बड़ा पामेटम हल्द्वानी में खुला है। पामेटम यानी कि जहां पे पाम के पेड़ लगाए जाते हैं। अच्छा, भारत और यूके ने उत्तराखंड में अभी अजय वॉरियर अभ्यास शुरू करने की घोषणा की थी। उत्तराखंड में फूलों की घाटी है, उत्तराखंड में फूल देई त्योहार मनाया जाता है और हरेला पर्व भी उत्तराखंड में मनाया जाता है। ए ग्रंथालय की शुरुआत उत्तराखंड में हुई थी। ए ग्रंथालय ये एक डिजिटल लाइब्रेरी है, इसकी शुरुआत उत्तराखंड में हुई थी। अच्छा, Jim Corbett national park Uttarakhand में है, ये भारत का सबसे पुराना नेशनल पार्क है। अब सबसे पुराना है इसीलिए इसका पूर्व नाम पूछ लिया जाता है। इसका पूर्व नाम है हैली नेशनल पार्क। अच्छा, राजाजी नेशनल पार्क भी उत्तराखंड में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निजी इस्तेमाल के लिए भांग को मंजूरी देने वाला यूरोपीय राष्ट्र कौन बना है? तो अभी माल्टा भांग को मंजूरी देने वाला पहला यूरोपीय राष्ट्र बना। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब माल्टा में भांग का पर्सनल लेवल पर यूज किया जा सकता है, लेकिन इसके लिए क्राइटेरिया फिक्स किया गया है। कोई भी व्यक्ति जो 18 साल से अधिक उम्र का है वो 7 ग्राम तक भांग का इस्तेमाल कर सकता है, लेकिन पर्सनल लेवल पर। अगर वो पब्लिक में करेगा या पब्लिकली करेगा तो उस पर 235 यूरो का जुर्माना लगेगा। तो 7 ग्राम तक भांग का इस्तेमाल कर सकता है और अपने घर में 4 भांग के पौधे लगा सकता है, यह मंजूरी दी गई है।
अब माल्टा, तो ये है मैप में माल्टा। माल्टा की कैपिटल क्या है? वालेटा। माल्टा की करेंसी क्या है? यूरो। माल्टा के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? जॉर्ज वेला। और माल्टा के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? रॉबर्ट अबेला। कौन है? रॉबर्ट अबेला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 11 दिवसीय लोक रंग महोत्सव की मेजबानी कौन करेगा? तो अभी जयपुर 11 दिवसीय लोक रंग महोत्सव की मेजबानी करेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। जयपुर का जवाहर कला केंद्र इस लोक रंग महोत्सव की मेजबानी करेगा और इसमें 650 से ज्यादा कलाकार अपने कार्यक्रम की प्रस्तुति देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने भारत के साथ डिजिटल मीडिया के क्षेत्र में आशय पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं? तो अभी वियतनाम ने भारत के साथ डिजिटल मीडिया के क्षेत्र में आशय पत्र पर हस्ताक्षर किए। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब वियतनाम के साथ किए तो ये है मैप में वियतनाम। वियतनाम की कैपिटल क्या है? हनोई। वियतनाम की करेंसी क्या है? वियतनामी डोंग। और वियतनाम के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? एनपी ट्रोंग। हमारे प्रेजेंट टाइम पे सूचना एवं प्रसारण मंत्री हैं अनुराग ठाकुर और वियतनाम के सूचना एवं प्रसारण मंत्री हैं श्री गुएन मान हंग। इन दोनों ने डिजिटल मीडिया के क्षेत्र में इस आशय पत्र पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का सातवां संस्करण कहां शुरू हुआ है? तो गोवा की कैपिटल पणजी में इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल का सातवां संस्करण शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल ये क्यों मनाया जाता है? तो ये साइंस के क्षेत्र में इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। और पहला इंडिया इंटरनेशनल साइंस फेस्टिवल कब हुआ था और कहां हुआ था? तो पहला 2015 में हुआ था और आईआईटी दिल्ली में हुआ था। कहां पे? आईआईटी दिल्ली में हुआ था। अब साइंस की बात है तो प्रेजेंट टाइम पे हमारे विज्ञान और प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री कौन है? Doctor Jitendra Singh. Next question है, किसने चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के प्रमुख के रूप में कार्यभार संभाला है? तो चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के प्रमुख यानी कि सीडीएस, तो नए चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के प्रमुख बन गए हैं मनोज मुकुंद नरवणे यानी कि एम एम नरवणे। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, ये जो चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के प्रमुख होते हैं ये तीनों सेनाओं में जो वरिष्ठ होते हैं वही बनते हैं। तो हमारे तीनों सेनाओं में सबसे वरिष्ठ हैं मनोज मुकुंद नरवणे, ये थल सेना प्रमुख हैं, इसीलिए ये चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के प्रमुख बने हैं। अच्छा, ये थल सेना प्रमुख हैं। इंडियन नेवी के चीफ कौन है? आर हरि कुमार। और इंडियन एयरफोर्स के चीफ कौन है? विवेक राम चौधरी। तो तीनों सेना प्रमुखों के नाम आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी सर्वाधिक प्रशंसनीय शख्सियतों की सूची में कौन शीर्ष पर रहा है? तो सर्वाधिक प्रशंसनीय शख्सियतों की सूची जारी की गई, ये बीस लोगों की सूची है, इसमें बराक ओबामा टॉप पर रहे हैं। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। एक डाटा एनालिटिक्स कंपनी है यूगॉव, इसने सर्वाधिक प्रशंसनीय शख्सियतों की सूची जारी की, इसमें बराक ओबामा टॉप पर हैं। हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस लिस्ट में आठवें नंबर पे हैं। यहां पे यह ध्यान रखना है, 2020 में प्रधानमंत्री मोदी चौथे नंबर पे थे, लेकिन 2021 में प्रधानमंत्री मोदी आठवें नंबर पे पहुंच गए हैं। बारहवें नंबर पे हैं सचिन तेंदुलकर, पंद्रहवें नंबर पे हैं अमिताभ बच्चन, अठारहवें नंबर पे हैं विराट कोहली। और महिलाओं की अलग से सूची जारी की गई है, टॉप ट्वेंटी महिलाओं की अलग से सूची जारी की गई है। महिलाओं की सूची में बराक ओबामा की वाइफ मिशेल ओबामा टॉप पर है, मिशेल ओबामा फर्स्ट पे हैं, प्रियंका चोपड़ा दसवें नंबर पे हैं और तेरहवें नंबर पे हैं ऐश्वर्या राय बच्चन। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फ्रांसीसी फैशन हाउस चैनल ने किसे अपना नया वैश्विक सीईओ नियुक्त किया है? तो फ्रांसीसी फैशन हाउस है चैनल, इसने अपना नया वैश्विक सीईओ अपॉइंट किया है लीना नायर को। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं लीना नायर, इन्हीं को फ्रांसीसी फैशन हाउस चैनल का नया वैश्विक सीईओ नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस बैंक ने डिजिटल बैंकिंग समाधान प्रदान करने के लिए स्विफ्ट स्विफ्ट के साथ करार किया है? तो अभी एक्सिस बैंक ने डिजिटल बैंकिंग समाधान प्रदान करने के लिए स्विफ्ट के साथ करार किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब डिजिटल बैंकिंग समाधान प्रदान करने के लिए एक्सिस बैंक ने स्विफ्ट के साथ करार किया है। तो एक्सिस बैंक, इसकी स्थापना कब हुई? 1993 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? अमिताभ चौधरी। कौन है? अमिताभ चौधरी। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? राकेश मखीजा। कौन है? राकेश मखीजा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में यूनेस्को ने कहा कि दुर्गा पूजा को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के रूप में मान्यता दी है? तो अभी यूनेस्को ने कोलकाता की दुर्गा पूजा को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के रूप में मान्यता दी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। दुर्गा पूजा ये पश्चिम बंगाल का सबसे बड़ा धार्मिक त्योहार है। अब यूनेस्को ने इसे अमूर्त सांस्कृतिक विरासत के रूप में मान्यता दे दी है। अब यूनेस्को यानी कि United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, इसकी स्थापना कब हुई? 1945 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? पेरिस में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे हेड कौन है? आउड्रे अजोले। कौन है? आउड्रे अजोले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने वाराणसी में अखिल भारतीय महापौर सम्मेलन का उद्घाटन किया है? तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वाराणसी में अखिल भारतीय महापौर सम्मेलन का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। इसका विषय है नया शहरी भारत। ये जो अखिल भारतीय महापौर सम्मेलन है इसका सब्जेक्ट है इस बार नया शहरी भारत और प्रधानमंत्री मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से इसका उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अंतरिक्ष एजेंसी के यान पार्कर सोलर प्रोब ने सूर्य को छुआ है? यह पहली बार हुआ है जब किसी अंतरिक्ष यान ने सूर्य को टच किया है। तो ये नासा का अंतरिक्ष यान है पार्कर सोलर प्रोब, इसने अभी सूर्य को छुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये जो पार्कर सोलर प्रोब है ये 12 अगस्त 2018 को लॉन्च किया गया था। अब ये नासा का अंतरिक्ष यान है, तो नासा यानी कि National Aeronautics and Space Administration, इसकी स्थापना कब हुई? 1958 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? वॉशिंगटन डीसी में। अच्छा, कई बार नासा का मोटो पूछ लिया जाता है, तो नासा का मोटो क्या है? For the benefit of all. क्या है? For the benefit of all. Next question है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 15 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय चाय दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये Bangladesh, Sri Lanka, Nepal, Vietnam, Indonesia, Kenya, Maldives, Uganda, Bharat और तंजानिया में मनाया जाता है। और चाय ये दुनिया में पानी के बाद सबसे ज्यादा पिया जाने वाला पेय है। अच्छा, दुनिया का सबसे बड़ा चाय का निर्यातक कौन है? चाइना दुनिया का सबसे बड़ा चाय का निर्यातक है। यह भी आपको याद रखना है। अब एक चीज आपको याद रखनी है, कभी आपने सोचा कि अंतर्राष्ट्रीय दिवस, राष्ट्रीय दिवस और विश्व दिवस में क्या अंतर होता है? तो राष्ट्रीय दिवस तो समझ में आता है कि किसी एक देश में जो दिवस मनाया जाता है उसे हम राष्ट्रीय दिवस कहते हैं। अब अंतर्राष्ट्रीय दिवस और विश्व दिवस में क्या अंतर है? तो विश्व दिवस वो दिवस होता है जो दुनिया के हर देश में मनाया जाता है। अब बचा अंतर्राष्ट्रीय दिवस, तो अंतर्राष्ट्रीय दिवस वो दिवस होता है जो एक से ज्यादा देश में मनाया जाता है, यानी कि दो या दो से अधिक देशों में जो दिवस मनाया जाता है उसे हम अंतर्राष्ट्रीय दिवस कहते हैं। तो ये अंतर होता है राष्ट्रीय दिवस, अंतर्राष्ट्रीय दिवस और विश्व दिवस में, इसको भी आपको याद रखना है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने कैसे अपना नया सीईओ नियुक्त किया है। तो अभी फैजल हसनैन को पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने अपना नया सीईओ अपॉइंट किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते।
अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में नवंबर माह का ICC player of the month किसे चुना गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर next EXAM सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पे Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन विदाउट एनी हेजिटेशन डिस्कस कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.